केवल इतना देखना चाहती है, कर नहीं तो डर नहीं। ठीक, इमरजेंसी में जो लोग जेल गए उनके ऊपर तमाम बेहुदे और मूर्खतापूर्ण आरोप लगे, लेकिन किसी की सेहत में फर्क नहीं था। उन्होंने कहा ये आरोप टिक नहीं सकते अदालत में, अदालत तो पहुंचने दो हमको। तो जयप्रकाश से लेकर और ननकू तक कहीं आरोप नहीं टिके, अदालत तो जाएंगे ना। पुलिस हो, ईडी हो, सीबीआई हो, आईबी हो, कोई एजेंसी हो, अपने घर में तो रख नहीं लेगी किसी को। अरे हमने इस देश में तो वो बंबई में जिसने को पूरी दुनिया ने देखा लोगों को मारते हुए, वो भी न्याय की प्रक्रिया में गया। ये लोकतंत्र है, फंक्शनल डेमोक्रेसी है भारत की। लेकिन हां, ये बात जनता को, ईडी को तो बाद में समझ आती, जनता को पहले समझ आती है कि कौन आदमी ईडी लायक है, किसके यहां छापा पड़ना चाहिए। वो जनता कहे किससे, अलग बात है, लेकिन गांव-गांव, शहर-शहर, कस्बे-कस्बे, मैं अपनी पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, अपने अनुभव से, आशीष जी, आपको पता लगे ना लगे, जनता को सब पता होता है। माल कहां है सबको पता है। माल इतनी छोटी चीज है कैसे पच जाएगा। मैं नेताओं से कहूंगा, दो-दो करोड़ की गाड़ियों में चल रहे हैं आपके बाल बच्चे, और ईडी पूछ ले तो बवाल। अमिताभ अग्निहोत्री जैसे टेम्पो में नहीं चल सकता, वैसे आप निजी जहाजों में चल रहे हो। ये मिट्टी के तेल से चलते हैं निजी जहाज, या इनका किराया दस रुपया है, दस रुपया टिकट, महाराजपुर से वैशाली दस रुपया, बैठो ऑटो में, ऐसा है क्या? मैं कड़वे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहता। जो लोग कहते मेरी पार्टी कंगाल हो गई, उनके नेता भी निजी जहाज से घूम रहे हैं। क्यों भाई? किसी के कथा भागवत में भी जाते हो तो अपने ही विमान से जाते हो, ये पैसा कहां से आ रहा है? और फिर अगर ईडी जांच कर ले तो बवाल। मैं तो कह रहा हूं, विपक्ष हो पक्ष हो, देश के सारे राजनेताओं को यह कहना चाहिए था कि मेरा जीवन पारदर्शी है, ईडी नहीं, ईडी से का बाप एजेंसी ले आओ, उससे जांच करा लो। इस देश में सीता मैया ने अग्नि परीक्षा दे दी, नेता कह रहा हमको किसी परीक्षा मत रखो, नहीं तो हम हंगा, हंगामा मचाएंगे। क्यों भाई? सामान्य आदमी के ऊपर छापा पड़ सकता है तो नेता के ऊपर क्यों नहीं पड़ सकता? बताइए। एक भ्रष्ट जूनियर इंजीनियर के यहां छापा पड़ता है ना, लेकिन नेता के ऊपर नहीं पड़े। बोले पांच बार के सांसद हैं। अरे पांच बार के सांसद हो तो लूट का लाइसेंस है क्या?
और अगर आपने लूट नहीं की तो कोई ईडी आपका क्या बिगाड़ लेगी? जयप्रकाश जी का किसने बिगाड़ लिया? लोहिया का किसने बिगाड़ लिया? कर्पूरी ठाकुर का कौन बिगाड़ लेगा? लेकिन जब आप जहाज़, अपना जहाज़ लेके घूमोगे, हीरे की अंगूठियाँ पहनोगे और उसके बाद अपने को दीनदयाल उपाध्याय भी बताओगे, ये नहीं चलेगा ना। यही सारी लड़ाई की जड़ है। इसीलिए नेता आजकल थोड़ा इरिटेट हैं। आप उनके कंधे पे भी हाथ रखो तो वो बहुत तेज़ी से रिएक्ट करते हैं, एकदम चिल्लाने लगते हैं। क्यों? क्यों जाँच नहीं होनी चाहिए? प्राइमरी स्कूल में जो मास्टर है उसकी भी जाँच हो रही है कि मिड डे मील की भी जाँच हो रही है। नेता कहता मेरे मील की जाँच मत करो, मैं कुछ भी खा जाऊँ। और थिएटर की बात मैंने कही थी, मेरी दोस्त सुधा मिश्रा बोली ले, अरे इससे ज़्यादा थिएटर क्या होगा? पचास करोड़ इक्यावन करोड़ जिसके यहाँ निकले टट्टी गुसल खाने में, जिसके यहाँ किलो में सोना निकला, वो भी ड्रामा कर रहा है, कह रहा पॉलिटिकल वेंडेटा है। अब क्या कहूं, टीवी पर कह नहीं सकता, वरना उनका इलाज तो दूसरा ही था। उनसे बड़ा थिएटर कौन होगा? वो भी भारत की राजनीति के लाल है। कल तक जो लोग स्कूटर पर चलने की हैसियत में नहीं थे, वो आज ऑटो एक्सपो खोल लिए अपने घर में। कोई पूछेगा नहीं। मैं तो कहता हूँ ईडी कम जागी है, पूर्ण जागृत होना चाहिए, शिव के तांडव की तरह जागृत रहना चाहिए। कोई भी आदमी जो देश के संसाधनों से लूट करे वो बचना नहीं चाहिए। क्या हालत देश की कर दी? एक खनिज विभाग की सचिव, उसके घर से कितना पैसा निकला? वो भी देश सेवा की शपथ शपथ लेके आई थी मैडम। क्या क्या देखा देश ने? और ये तर्क नहीं चलेगा, महँगाई पर चर्चा करिए, बेरोजगारी पर चर्चा करिए, इसके साथ फिर ये भी जोड़िए हमें लूट की छूट दीजिए, आप बेरोजगारी पर चर्चा करिए अमिताभ जी, ये नहीं चलेगा। दोनों पर चर्चा होगी, बेरोजगारी पर भी होगी, लूट पर भी होगी। लूट है इसीलिए नौजवान बेरोजगार है, लूट नहीं हो तो नौजवान के पेट में रोटी जाएगी। इसलिए मैं पहली चर्चा लूट के खिलाफ करूँगा, दूसरी चर्चा बेरोजगारी पर करूँगा।